जय shriram साथियों, आज हम बजरंग बाण इसका अर्थ देखने जा रहे हैं। बजरंग बाण एक घातक अस्त्र की भांति बताया जाता है। इसका उपयोग हर कभी नहीं किया जाता, इसका नियमित पाठ की भी मनाही की गई है, क्योंकि विशेष परिस्थितियों में जब स्वास्थ्य बहुत ज़्यादा खराब हो, जब कोई घोर विपत्ति आ गई हो, जब शत्रुओं का भयानक भय आपको सता रहा हो, या कोई भी ऐसा कार्य असाध्य हो, उस समय बजरंग बाण का पाठ किया जाता है। इसके जो रचयिता हैं वो tulsidas जी हैं। ऐसा बोला जाता है कि एक बार tulsidas जी के ऊपर किसी तांत्रिक ने कोई घोर क्रिया कर दी थी, जिसके कारण से उनके पूरे शरीर में फपोले फपोले से उठ गए थे। जब बहुत सारा इलाज कराने के बाद भी उनको आराम नहीं पड़ा, तब tulsidas जी ने बजरंग बाण की रचना की थी। और ऐसा बताया जाता है, उल्लेखित हुआ है कि तीन दिनों के अंदर अंदर उनकी वो जो बीमारी थी वो खत्म हो गई थी। तो शत्रुओं से निश्चित रूप से अगर कोई भय है या कोई तांत्रिक क्रिया की गई है, उस समय बजरंग बाण बहुत पावरफुल, बहुत ज़बरदस्त, बहुत घातक होता है। इसके प्रयोग के लिए जो सावधानियां बरतनी चाहिए वो आप एक बार देख लीजिएगा। हर कभी हर किसी अवस्था में इसका पाठ नहीं करते हैं। इसका अर्थ देखते हैं कैसा है। बजरंग बाण दोहा पहले आया, निश्चय प्रेम। निश्चय का मतलब होता है यहां पे दृढ़, पक्का जिसको आप बोलते हैं, फर्म होना। अगर आप इसको बोलेंगे it is called firm, confident. निश्चय यहां पे कॉन्फिडेंट का भी मतलब है। निश्चय प्रेम प्रतीति। निश्चय प्रेम का मतलब है जिस किसी को भी हनुमान जी महाराज के ऊपर पक्का प्रेम हो, फर्म जो उनके ऊपर विश्वास करते हो, पूर्णतया विश्वास करते हो, हंड्रेड परसेंट हनुमान जी महाराज के ऊपर, ऐसे भक्तों के लिए प्रतीतिते। प्रतीति का मतलब होता है आदरपूर्वक, विश्वासपूर्वक। यहां पे इसका मतलब होगा आदरपूर्वक, आदर से, ते का मतलब आदर से, विनय करें, सम्मान, सम्मान जिसको हम बोलते हैं, जो विनय मतलब नम्रतापूर्वक, नम्रतापूर्वक, विनम्र होकर के, विनम्रता से यदि हम किसी को बुला रहे हैं, आवाहन कर रहे हैं कि हमारे कष्टों को दूर करिए, बैरियों को मारिए, हमारे दुश्मनों का संहार करिए, तो हमको उनसे विनय करनी पड़ती है। तो जिनको हनुमान जी महाराज के ऊपर पूर्ण विश्वास है, जो उनसे बहुत प्रेम करते हैं, पक्का प्रेम करते हैं, जो उनका आदर करते हैं और जो विनम्रता से उनका सम्मान करते हैं, करें मतलब करते हैं, ते ही उनके, उनके, ते ही के उनके कारज कार्य सकल सभी शुभ अच्छा बढ़िया। शुभ का मतलब होता है मंगलकारी, मंगलकारी अच्छे से। सिद्ध, सिद्ध और सफल में थोड़ा सा अंतर होता है। सिद्ध का एक मतलब तो सफल हो गया, और एक होता है सिद्ध का मतलब होता है दिव्य शक्ति, दिव्य शक्ति से सफल होना, दिव्य शक्ति से पूर्ण होना, कंप्लीट होना, सिद्ध होने का मतलब होता है। सफल होना थोड़ा सा अलग है, लेकिन यदि कोई देवीय शक्ति उसमें इन्वॉल्व हो जाती है, देवीय शक्ति का उसमें समावेश हो जाता है, तो उसके साथ, उस दिव्यता के साथ जब कोई कार्य पूर्ण होता है, तब उसको हम सिद्ध होना बोलते हैं। सिद्ध होना, सिद्ध करें हनुमान। हनुमान जी महाराज ऐसे लोगों के सभी कार्य, अच्छे कार्य अच्छे से सिद्ध कर देते हैं, पूर्ण कर देते हैं, दिव्यता के साथ पूर्ण कर देते हैं। किनके? जिनके मन में हनुमान जी के प्रति पक्का प्रेम है, उनके मन में आदर है, और जो विनय पूर्वक, सम्मान पूर्वक हनुमान जी से विनय कर रहे हैं, निवेदन करिए कि हनुमान जी ये बड़ी घोर विपत्ति आ पड़ी है, इसमें आप हमारी सहायता करिए। आगे चल करके हम इसमें हनुमान जी को सौगंध भी देंगे राम जी की। बहुत ही बड़ा काम है ये सौगंध देना, कसम देना किसी की भी, हनुमान जी को कसम देंगे। इसलिए मैं आपको कह रहा हूं, बजरंग बाण का प्रयोग नित्य प्रति करना ही नहीं चाहिए, विशेष परिस्थितियों में ही आप इसका उपयोग करें। जय हनुमंत संत हितकारी। हनुमान जी आपकी जय हो, जो कि संतों के हितकारी हैं, संतों के लिए अच्छा करने वाले हैं, हित की बात करने वाले हैं। जो आज्ञा का पालन करे आज्ञाकारी, जो हित की बात करे वो हितकारी।
सुन लीजिए, सुन लीजिए प्रभु विनय हमारी, या कहीं कहीं पर इसकी जगह पर अरज भी आता है। अरज हमारी, विनती हमारी सुनिए, हम उनसे निवेदन कर रहे हैं। जन के काज, लोगों के कार्य, काज मतलब कार्य, विलंब न कीजिए, देर मत करिए। विलंब करना मतलब देर ना करें, क्योंकि अगर विपत्ति आ गई है घोर तो उसका जितने जल्दी निवारण हो उतना अच्छा है। तो देर मत कीजिए, लोगों का कार्य है, जनहित का कार्य है, इसमें आप देर मत करिए। आतुर दौरी महासुख दीजिए। आतुर का मतलब होता है तीव्र अभिलाषा, जिसको आप बोलते हैं किसी को काम करने के लिए आतुर होते हैं, जिस मन में जिसको करने की बहुत तेज उत्कंठा होती है उसको कहते हैं आतुर। राम काज करीबे को आतुर, हनुमान जी महाराज जो है वो रामचंद्र जी का कोई भी कार्य हो उसको करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। आतुर मतलब रेडी, हनुमान चालीसा में भी आता है ये। तो आतुर का मतलब होता है तीव्र अभिलाषा, विस्टफुल, मन से करने की इच्छा जिनके अंदर होती है ज्यादा, उसको कहते हैं आतुर। जैसे एक बच्चा है, बच्चा चॉकलेट खाने के लिए हमेशा आतुर रहता है, उसको आप दिखा के कुछ भी काम करा लीजिए, उसको कभी वो मना नहीं करेगा, कभी विलंब नहीं करेगा, कभी देर नहीं करेगा। जहां उसने आपने उसको चॉकलेट का लालच दिया वो तुरंत कर देगा वो काम, आतुर रहेगा वो। दौरी, दौड़कर, दौड़कर करना, किसी काम को धीरे धीरे करना और किसी काम को दौड़ करके करना मतलब जल्दी करना। महासुख दीजिए, आप आतुर पूर्वक दौड़ करके, जल्दी दौड़ करके और हमारी जो विपत्ति है उसको टाल दीजिए और हमको महासुख दीजिए। कैसे दीजिए? जैसे कूदी सिंधु मही पारा, जैसे आप समुद्र को, समुद्र में, मही का मतलब होता है मैं, पारा, पार करके, कूद करके, छलांग मार के। आपको मालूम होगा कि हनुमान जी ने समुद्र को छलांग मार करके पार किया था। तैर करके भी कर सकते थे, उसके ऊपर चल करके भी कर सकते थे, किसी विमान की सहायता से भी कर सकते थे, लेकिन बंदरों का यह नैसर्गिक स्वभाव होता है छलांग मारना, कूदना। तो हनुमान जी ने भी महेंद्रगिरी पर्वत से छलांग मारी थी लंका की ओर। रास्ते में मैनाक पर्वत आ गया था, बोल रहा था कि प्रभु हमारे ऊपर थोड़ा विश्राम कर लीजिए, पर हनुमान जी ने उसको स्पर्श करके, प्रणाम करके और वो अपने काम पे निकल गए थे। राम काज कीने बिनु मोहि कहाँ विश्राम। तो जिस तरह आपने छलांग मार के समुद्र को पार कर लिया था, सुरसा बदन पैठी, पैठने का मतलब होता है घुसकर, विस्तारा, बड़ा होना, विस्तार करना, बड़ा करना। ये कहानी सुंदरकांड में आती है, जब हनुमान जी लंका को छलांग मार रहे थे तो सुरसा नाम अहिन के माता, सांपों की माता थी, जिसको देवताओं ने हनुमान जी की परीक्षा लेने के लिए भेजा था कि देख के आओ, इसकी परीक्षा लो, ये हनुमान जी इतना बड़ा कार्य करने तो जा रहे हैं, पर ये इस योग्य हैं भी कि नहीं है। तो सर्पों की माता थी सुरसा, वो मुंह फैला लेती थी। उन्होंने कहा कि भाई मैं तो तुमको खाऊंगी, तो हनुमान जी ने कहा था ग्रससी न मोही कहे हनुमाना, मुझको अभी मत खाओ, मेरे को काम करके आ जाने दो, फिर मैं आपके मुंह में खुद चला जाऊंगा। वो मानी नहीं। उसको ये वरदान था कि उसकी अवज्ञा करके कोई भी उसको लांघ करके पार करके नहीं जा सकता था। तो हनुमान जी की ये विवशता थी कि उसको मनाना या उसका संहार करना या उसका निवारण करके ही वो पास जा, जा सकते थे। तो सुरसा ने अपना मुंह को बड़ा किया, हनुमान जी ने अपना अपना शरीर भी बड़ा किया, उसने दो गुना किया। जस जस सुरसा बदनु बढ़ावा, तासु दून कपि रूप दिखावा। हनुमान जी उससे दुगना रूप धारण कर लेते थे। फिर हनुमान जी ने अति लघु रूप धरे हनुमाना, और उन्होंने बहुत छोटा रूप धरा था लंका में प्रवेश करने के लिए। वैसे ही सुरसा के मुंह में छोटा सा रूप धर के प्रवेश करके और वो तुरंत बाहर आ गए थे। बदन पैंठी पुनि बाहर आवा, तो सुरसा के बदन में घुस गए थे वो, जो अपने रूप का विस्तार करती जा रही थी। So brilliantly you tackled the Surasa episode. आपने सुरसा का जो प्रकरण था उसका कितनी बुद्धिमत्ता से उसको टैकल किया था, उसका निवारण किया था, वैसे ही हमारी विपत्ति को भी आप दूर करिए। आगे जाए लंकिनी रोका। जब लंकनी लंका में प्रवेश कर रहे थे तो लंका की जो ग्राम देवी थी वो थी लंकिनी, उसने रोक लिया था कि ए, मेरी मेरा निरादर करके कहाँ जा रहा है रे सठ, सठ मतलब मूर्ख, तू मेरे मेरे से बिना पूछे लंका में कैसे प्रवेश कर रहा है। तो उन्होंने मुठिका मारी, उन्होंने उसको मुट्ठिका मारी थी। सुंदरकांड में उल्लेख आता है कि उसने उन्होंने लंकिनी को मुक्का मारा था, तो फिर वो जमीन पर धरनी पर लुढ़क गई थी। यहाँ पे लात का उल्लेख हुआ है, मारे हु लात, पैर मारा था, पैर नहीं उन्होंने मुक्का मारा था एक्चुअली में, मुक्का मार करके मुट्ठी का मारी गई सुरलोका, वो देवलोक को चली गई थी, मतलब स्वर्ग सिधार गई थी। इसको कहा जाता है स्वर्ग सिधारना।
ऐसा बोला जाता है, पर वो स्वर्ग नहीं सिधारी थी, वो रुधिर बमत धरनी ढन मनी, खून की उल्टियां कर करके जमीन पर गिर पड़ी थी। फिर उसने हाथ जोड़ करके हनुमान जी से विनती करी थी कि ब्रह्म ने जब रावण को वर दिया था तब उन्होंने मुझको भी कुछ पहचान दी थी। बिकल होसिते कपि के मारे, तब जाने सो निशिचर संघारे। जब तुम किसी बंदर के मारने से व्याकुल हो जाओ तब समझना कि राक्षसों का अंत निकट आ गया है। ये ऐसा उल्लेख आता है लंकनी के साथ में। तो उन्होंने मुक्का मार करके उसको स्वर्गलोक सिधार दिया था, पहुंचा दिया था। जाय विभीषण को सुख दीना। हनुमान जी जब लंका गए थे तब विभीषण से मिले थे। वो भी राम की भक्ति में लीन रहते थे, प्रभु की हरि की भक्ति में लीन रहते थे। तो जब हनुमान जी विभीषण से मिले थे तब विभीषण को सुख मिला था, क्योंकि वो दांतों के बीच जिस तरह से जिह्वा रहती है, जीभ रहती है, उस तरह से विभीषण रहते थे। जिमि दस ननु मनु जीभ बिचारी, दसननी मतलब दांत, उसी प्रकार से विभीषण लंका में रहते थे। तो उन्होंने, हनुमान जी ने उनको सुखी किया था। सीता निरखी, निरखी का मतलब होता है देखकर या अवलोकन करके, अवलोकन करना, देखना। तो हनुमान जी ने अशोक वाटिका में सीता जी के दर्शन किए थे और ये इतना बड़ा असाध्य कार्य था कि हनुमान जी के अलावा इसको कोई नहीं कर, कर सकता था। इसी कारण से परम पद लीना, हनुमान जी को श्रेष्ठता हासिल हुई थी। वैसे तो सेना में एक से एक वानर थे, वाल्मीकि सुंदरकांड में इसका बहुत उल्लेख है, सबके नाम बताए गए हैं, करोड़ों करोड़ों वानर थे उसमें, लेकिन हनुमान जी ही एक ऐसे थे जो इस असाध्य कार्य को करके आए थे, सीता जी की सुधि लेके आए थे, सीता जी को देख करके आए थे, और इसी कारण उनको परम पद, सर्वोच्च, परम का मतलब होता है सर्वोच्च, परम वीर चक्र, सर्वोच्च बलिदान के लिए दिया जाता है। परम मतलब सर्वोच्च पद उनको मिला था, उन्होंने लिया था, ये असाध्य कार्य किया था। इसीलिए ये हम क्यों कर रहे हैं, हम हनुमान जी को बता रहे हैं कि आप इतने महान हो, आपने इतने बड़े-बड़े कार्य किए हैं और मेरी विपत्ति तो छोटी सी है, आपके लिए तो चुटकी बजाते ही आप हल कर सकते हो इसको। ऐसा हम, इसका भाव है ऐसा। बाग उजारी, कौन सा बाग? अशोक वाटिका। अशोक वाटिका को उन्होंने उजाड़ दिया था।
अपनी ताकत दिखाने के लिए ऐसा प्रयोजन उन्होंने जानबूझ करके किया था। वाल्मीकि रामायण में स्पष्ट रूप से लिखा है कि जब हनुमान जी ने सीता जी के दर्शन कर लिए तब उनके मन में विचार आया कि इनको ट्रेलर तो दिखा दूं, इन राक्षसों को जरा बता दूं कि भाई रामचंद्र जी का दूत क्या है। तो वो उन्होंने अशोक वाटिका विध्वंस जानबूझ करके किया था, उजाड़ डाला था। और उनके मन में यह भी इच्छा थी कि मैं जरा रावण की सभा तक तो पहुंच जाऊं, देखाऊं, वैसे मैं तो घुस नहीं सकता हूं। कई पत्रकार जेल की रिपोर्टिंग करने के लिए छोटा मोटा अपराध कर देते हैं, पुलिस उनको पकड़ के दो दिन के लिए जेल में डाल देती है, तो वो वहां पे आकर के वो रिपोर्टिंग करे आते हैं, देख आते हैं कि जेल में क्या चल रहा है, कैसे व्यवस्था बन रही है, कैसे कैसे अपराधी हैं, खाने में क्या दिया जा रहा है। यही कॉन्सेप्ट हनुमान जी ने हजारों साल पहले उन्होंने ये अपराध किया था बाग को उजाड़ करके, ताकि उनको पकड़ के रावण की सभा में ले जाएं और वो वहां का सारा व्यूह रचना देखाएं, क्योंकि जब रामचंद्र जी सेना लेके लड़ने के लिए आएंगे तो उनको मैं सब बता दूंगा कि यहाँ पे ये है, यहाँ पे द्वार है, यहाँ पे सेना है, यहाँ पे ऐसा है, यहाँ पानी है, ताकि फिर लड़ने की व्यूह रचना बनाने में बड़ी आसानी होगी। तो बाग उचारी, उन्होंने अशोक वाटिका को उजाड़ डाला था। सिंधु समुद्र में बोरा, समुद्र में उसको डुबो दिया था। मही का मतलब होता है मैं, बोरा मतलब डुबो देना, डुबो देना मतलब नष्ट कर दिया था उन्होंने अशोक वाटिका को। अति आतुर जम कातर तोड़ा, अति आतुर जम कातर, ये है एक्चुअली में यम करतरनी, करतरी, खड्ग जिसको बोलते हैं आप। करतरी का मतलब है काटने वाला, करतरी मतलब cut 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 cut, काटने वाला, काटने वाला अस्त्र, काटने वाला अस्त्र, इसको कर्तरी बोलते हैं। और जम कातर, यम कातर, यम कातर का यम का मतलब होता है मृत्यु, मृत्यु के देवता हैं यम, यम जो है वो मृत्यु के देवता है। मतलब आपकी जो मार है इतनी भयानक है, आतुरता से, अति आतुरता से, इतनी फुर्ती से आप इतनी तेजी से मारते हो कि वो एक करतनी का काम, तलवार का काम, खड्ग का काम करती है तुम्हारा, आपका, इसको बोलते हैं। बड़ों से हम आपका करके बोलते हैं, तोरा तुम्हारा नहीं बोलते हैं। आपका जो मार है, आपकी जो मुक्का है या जो अस्त्र है, जो गदा है, वो सीधे यमलोक पहुंचा देती है, मार डालती है। अक्षय कुमार मारी संहारा, रावण का पुत्र था अक्षय कुमार, मेघनाथ का भाई अक्षय कुमार को भेजा था रावण ने जब वो अशोक वाटिका में हनुमान जी उत्पात मचा रहे थे। बड़े बड़े योद्धा भेजे थे, उन्होंने सबका संहार कर डाला था। फिर अक्षय कुमार महायोद्धा था, उनको भेजा था हनुमान जी से लड़ने के लिए। पर हनुमान जी कहाँ बलशाली थे वो तो, उन्होंने ताही निपाती, उन्होंने उसको घुमाया था पैर पकड़ के और फेंक के मारा था, इसलिए उनको निपाती बोलते हैं। अक्षय कुमार को मार के उनका संहार कर डाला था, संहार कर दिया था। लूम, लूम का मतलब होता है कपड़ा, हैंडलूम बोलते ना, हैंडलूम का मतलब क्या होता है? हाथ से जो करघा चलता है, कपड़ा बनाने का कार्य होता है, उसको हैंडलूम बोलते हैं। कपड़ा बनाने का एक प्रक्रिया है, हाथ से अगर बनाते हैं तो उसको हैंडलूम बोलते हैं। तो लूम का मतलब होता है कपड़ा। लपेट लपेट के उनकी पूंछ में राक्षसों ने आग लगा दी थी और उसके कारण उन्होंने लंक को जला डाला था। पावक जरति देखी हनुमंता, भयउ परम लघु रूप तुरंता, निबुकी चढ़े कपि कनक अटारी, भई सबीत निशाचर नारी। सब लोगों ने उनकी पूंछ में कपड़ा बांधा था, आग लगा दी थी, तालियां बजा रहे थे। बाजही ढोर देही सब तारी, तालियां बजा रहे थे। और नगर फेरी पुनि पूंछ प्रजारी, पूरे शहर में घुमा घुमा के उनकी पूंछ में आग लगा दी थी। राक्षस लोग सोचते थे कि पूंछ जल जाएगी, कपि के ममता पूंछ पर। हर बंदर को अपनी पूंछ बहुत प्यारी होती है, हर पुरुष को अपनी बॉडी बहुत प्यारी होती है, डोले शोले और सिक्स पैक्स एब। हर नारी को अपने केश बहुत प्यारे होते हैं, अपना रूप सौंदर्य बहुत प्यारा होता है। वैसे ही कपि को पूंछ प्यारी होती है। तो उन्होंने पूंछ में आग लगा दी थी, लेकिन हनुमान जी ने क्या गजब मैनेजमेंट किया था, उसी की आग से लंक को जला डाला था। ये सबको मालूम है। इतने बड़े बड़े शौर्य के कार्य हनुमान जी कर चुके थे। लाह, लाह का मतलब होता है लाख। लाल रंग की लाख होती है, बहुत ज़्यादा ज्वलनशील होती है, फट से आग पकड़ लेती है। जैसे पेट्रोल होता है, आपने जहां एक तीली दिखाई और भग जल जाता है। पुराने टाइम में लाख होती थी। लाख में आपने सुना होगा लाखागृह, पांडवों को मारने के लिए लाखागृह बनाया गया था लाख का, कि जैसी उसमें आग लगे तुरंत सबके सब भस्म हो जाएं, मर जाएं। लाखागृह बोलते हैं उसको। तो लाह का मतलब लाख समान, लंक जल गई।
तुरंत जल गई, जैसे घास फूस जल जाती है, फट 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 फट, घास फूस में आग लगा दो, रुई में आग लगा दो, जल्दी जल जाती है। उसी प्रकार लाख के समान लंका जल गई। और जय जय धुनी, ऐसा स्वर, ऐसा धुन, सुरपुर, सुर का मतलब होता है देव, देवता, सुर मतलब देवता, पुर का मतलब होता है नगर, देवताओं के नगर। पुर का बहुत जगह यूज होता है, शहरों के आगे, शहरों के पीछे पुर लग जाता है। पुर या पुरी या पुरा, गोविंदपुरा, जगन्नाथपुरी, मुजफ्फरपुर, तो ये पुर का मतलब होता है नगर। तो देवताओं के नगर आकाश में हुई ऐसी ध्वनि, जय जय जय, आकाश गूंज उठा। नभ का मतलब होता है आकाश, आकाश में, आसमान में, देवताओं के नगर में जय जय हनुमान जी की ऐसी ध्वनि, ऐसा शोर, ऐसा नारा, हनुमान जी जिंदाबाद, हनुमान जी जिंदाबाद। आज के टाइम में अगर हम ऐसा बोलें तो जय हो जय हो करके ऐसी ध्वनि हुई। अब विलंब के ही कारण स्वामी, अब किस कारण से आप देर कर रहे हैं, मतलब आप जल्दी करिए, अब क्यों आप देर कर रहे हो हे हनुमान जी महाराज। कृपा करहूं और अंतर्जामी, उर का मतलब होता है हृदय, हृदय की, अंतर्यामी का मतलब होता है जानने वाला, अंतर मन की बातों को जानने वाला, अंतर्मन, मन में क्या है, मन के अंदर क्या चल रहा है। कई लोगों को ऐसी सिद्धियां होती है कि वो उसको जान लेते हैं। आप अंतर्यामी हैं, भूत भविष्य वर्तमान को जानते हैं, मन में क्या चल रहा है। हमारे आज भी, आज भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं, संत हैं, पुरुष महात्मा हैं, जो देखते से ही समझ जाते हैं कि आपके मन में क्या चल रहा है और आप किस विपत्ति में फंसे हो, यहाँ क्यों आए हो, उसका क्या उपाय है। तो अंतर्यामी है हनुमान जी, आप कृपा करिए, कृपा करिए, आप हृदय में क्या चल रहा है, मेरी कौन सी विपत्ति है वो आप जानते हो, उसको दूर करिए। जय जय लखन प्राण के दाता। मेघनाद ने लखन को, लक्ष्मण जी को शक्ति मारी थी युद्ध के समय, वो कहानी सबको मालूम है। हनुमान जी संजीवनी लेने के लिए द्रोण पर्वत को ही उठा लाए थे, तो लखन जी के, लक्ष्मण जी के आपने प्राण बचाए थे, प्राण दिए थे। दान देना, दाता मतलब देने वाले, दाता का मतलब होता है देने वाले।
दान दाता है ना, विद्यादाता, तो धनदाता, तो लखन जी के, लक्ष्मण जी के आपने प्राण बचाए थे। आतुर भय दुख करहु निपाता, जल्दी हो करके, आतुर भय मतलब, आतुर का मतलब यहां पे बार बार आ रहा है, मतलब शीघ्रता से। इसका जो मतलब होगा वो होगा शीघ्रता से। भय दुख करहु निपाता, दुख का निपाता का मतलब होता है नष्ट करना, मारना, नष्ट करना, निपाता का मतलब है। ताही निपाती महाधुनी गर्जा, मार करके उन्होंने बहुत बड़ी गर्जना की थी अक्षय कुमार को। तो करहु निपाता, इन दुखों का नाश करिए, नष्ट करिए शीघ्रता से। जय हनुमान जयति बल सागर, आप बल के समुद्र हैं, अथाह राशि हैं, आपके अंदर अथाह बल है, जय हो आपकी। सुर समूह, देवताओं के समूहों, समर्थ, कैपेबल, यहां पे समर्थ का मतलब होता है कैपेबल, कैपेबल आप बोलते हैं इसको, कैपेबल। भट्ट योद्धा, भट्ट का मतलब होता है योद्धा, और नागर का मतलब होता है चतुर। नीति नागर, जो नीति में चतुर हो, भट्ट नागर जो लड़ाई में, योद्धा मतलब लड़ाका, जो लड़ाई में चतुर हो उसको आप बोलेंगे भट्ट नागर। सरनेम भी होता है भट्ट नागर। तो आप देवताओं के समूह में समर्थ भट्टनागर हैं, योद्धा हैं, चतुर हैं, आप देवताओं के समूह के समर्थ भट्टनागर हैं। ओम हनु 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 हनुमंत हटीले, ओम हनुमंत, ये जो अलग से वर्ड यूज हुए हैं ये एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी जनरेट करने का काम करते हैं, एक निश्चित आवृत्ति बनाते हैं जिसके कारण से शरीर के अंदर कुछ विशेष प्रभाव उत्पन्न होते हैं। ये सिर्फ शब्द नहीं है, ये आवृत्ति उत्पन्न करते हैं जिसके कारण से शरीर के अंदर बल, पौरुष, जो एक डिप्रेशन है, अवसाद है, वो दूर होता है। कुछ चीज़ें मस्तिष्क को वाइब्रेट करती हैं जो हमारे सोच में बदलाव लाती हैं। तो ये साउंड इफेक्ट है, इसके कारण हनुमान जी के लिए बोला जा रहा है हनुमंत हठीले। हठीले का मतलब होता है दृढ़ निश्चयी, जो सोच लिया वो करना ही करना है। हट करना मतलब ये करना है तो करना है। अगर मेरे को एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम आईएएस निकालना है तो मैं भिड़ करके निकाल के दिखाऊंगा। हट करना, मेरे को ये चीज चाहिए तो चाहिए मतलब चाहिए, पूरी दम लगा के अपना वो उसको प्राप्त करने में अपनी पूरी ऊर्जा खर्च कर देंगे। तो हठीले मतलब हट करने वाले, जो सोच लेते हैं वो करके ही दिखाते हैं। बैरी ही मतलब शत्रु, दुश्मन, अगर आप बोलेंगे इसको तो दुश्मन, दुश्मन मारू, दुश्मन को मारें। वज्र की कीलें, वज्र अस्त्र आपको मालूम है, इंद्र जी का एक बड़ा ही दधीची की हड्डियों से बना हुआ एक अस्त्र था। वज्र कठोर, कठोर, वज्र का मतलब होता है कठोर भी होता है, इसकी मार से कोई बच नहीं पाता। ब्रह्मास्त्र और वज्रास्त्र दो बड़े फेमस अस्त्र बताए गए हैं। वज्र का मतलब है कठोर। वज्र देह दानव दलन, जय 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 कपिसूर, हनुमान चालीसा में आता है। हनुमान जी की देह कैसी है? कठोर है, सॉलिड है, वज्र के समान है, नाजुक वाजुक नहीं है, छुई मुई टाइप के नहीं है, बिल्कुल बलशाली है, वज्र समान कठोर है, कठोर की कीलें। जो वज्र होता है उसमें नुकीली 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 कीलें निकली रहती हैं ताकि उसकी संहार क्षमता बहुत ज़्यादा हो जाए, ऐसा बोलते हैं, इस टाइप का कुछ अस्त्र है। तो वो जो कीलें होती हैं उनसे दुश्मन, दुश्मन को मारा जाता है। जैसे त्रिशूल है, नुकीली चीजें हैं, कील का मतलब होता है नुकीली, कील वर्ड जो आया है वो नुकीले से ही आया है, नुकीले से कील आया है। तो उनकी वज्र की जो कीलें हैं उससे आप दुश्मन को मारिए, क्योंकि दुश्मन मेरे को बहुत परेशान कर रहा है, असाध्य है। हे हनुमान जी महाराज, आप दुश्मन का नाश करिए। ओम हीम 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 हनुमंत कपीसा। ओम ये ब्रह्मनाद है, परमपिता परमात्मा जिन्होंने इस सृष्टि की रचना की है, ओम उनके लिए बोला जाता है। इसमें तीन शब्द होते हैं, अ, उ और मा, ऐसा बोला जाता है। ये ब्रह्मा विष्णु महेश के द्योतक हैं। ओम हीम हीम हीम, ये स्वर, स्वर जो है इसका मतलब होता है आवृत्ति से। कोई आवृत्ति बार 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 बोली जाए तो वो एक अलग इम्पैक्ट डालती है, इसलिए इनका ही उपयोग किया जाता है। दुर्गा जी के मंत्र में भी आपने देखा होगा इस तरह की आवृत्तियां मिलती हैं। हनुमंत, हनुमान जी, कपि ईशा, कपियों के जो राजा हैं, कपि प्लस ईश, ईश का मतलब होता है राजा, राजा। कपीसा सुग्रीव के लिए भी बोला गया है, सुग्रीव भी जो थे वो लीडर थे, राजा थे, कपीसा। हनुमान जी भी हैं कपीसा। गौरीशा, गौरी के ईश, स्वामी, राजा, शंकर भगवान। तो इस तरह से उपयोग किया जाता है। खगेशा, पक्षियों के राजा।
ओम हुम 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 हनु अरि। अरि का मतलब होता है शत्रु, दुश्मन। हम हनुमान जी से प्रार्थना कर रहे हैं कि हमारे दुश्मन का विनाश करें। उर सीसा, उर वैसे हृदय को बोलते हैं, शीश सिर को बोलते हैं, और यहाँ पे वह भाग जिसमें हृदय होता है उसको बोला गया है धड़। हमारे जो शत्रु हैं, दुश्मन हैं, उनके सिर और धड़ काट डाले, अलग कर दे, निस्तेज कर दे उनको। जय anjani kumar, हनुमान जी किसके पुत्र हैं? अंजनी के पुत्र हैं, तो उनको अंजनी के लाला, anjani kumar, अंजनी सुत बोला जाता है। बलवंता, बलवान है। शंकर सुवन, सुवन का मतलब होता है अंश या अवतार। शंकर सुवन kesarinandan, केसरी जी के पुत्र थे। शंकर सुवन, शंकर जी के अंश हैं, वीर हैं, वीर। हनुमंता, हनुमान जी, ये उनके बारे में बखान किया जा रहा है। बदन कराल, कराल का मतलब होता है विकराल, विकराल का मतलब होता है भयानक, भयंकर, भयंकर कराल। करालम महाकाल कालम कृपालम गुणागार संसार पारम नतोहम। तो कराल का मतलब होता है भयंकर। काल, मृत्यु, मृत्यु। कुल खानदान, कुल खानदान। घालक मतलब मारने वाले, घोलने वाले, मारने वाले, कुल घालक। तो बदन जो है उनका, शरीर जो है वो भयंकर विकराल है, जो कि मृत्यु को उसके खानदान समेत खत्म कर सकते हैं, इतनी शक्ति है हनुमान जी के अंदर। प्रभु श्री राम के सहायक हैं और हमेशा सदा प्रतिपालक। प्रतिपालक का मतलब होता है केयर करने वाला, जो पालक मतलब पालने वाला, प्रतिपालक का मतलब होता है जो पाले और फिक्र करे। तो इसको आप बोल सकते हैं the person who cares, care करने वाला, हमारी रक्षा करने वाला, हमारे सब चीज़ों का ध्यान रखने वाला, खाने पीने पहनने ओढ़ने पैसे सब चीज़ों का ध्यान जो रखते हैं वो प्रतिपालक होते हैं। भूत प्रेत पिशाच निशाचर, निशाचर, निशा का मतलब होता है रात और चर का मतलब होता है चलने वाले, जो रात को चलते हैं, जो रात को ही बलशाली होते हैं, निशाचर उनको बोला जाता है। आगिनी, बेताल, आगी जो होते हैं ये, बेताल जो होते हैं ये, ये सब, ये सारे के सारे ये थर्ड वर्ल्ड के जो चीज़ें हैं, परालौकिक हैं, भूत पिशाच चुड़ैल डायन, तमाम चीज़ें जो हैं जो अलग दुनिया की हैं, जो कि इंसान को प्रभावित करती हैं, गलत रूप में भी करती हैं, तो उनके लिए ये जो हैं ये काल हैं, उनको मार देते हैं, समूल नष्ट कर देते हैं हनुमान जी। हनुमान जी और दुर्गा जी के पास ही ऐसी शक्तियां हैं जिनसे वो इन सब जो बुरी शक्तियां हैं उनका वो नाश कर देते हैं, उनको मार सकते हैं। इन्हें मारिए, इन्हें मारूं तो ही आपको शपथ राम की। ये देखिए जो मैं आपको स्टार्टिंग में बता रहा था कि हनुमान जी को प्रभु श्री राम की शपथ, सौगंध दी जाती है कि अगर आप ये काम नहीं करोगे तो राम जी की कसम है आपको, इसीलिए ये बड़ा घातक माना जाता है। इन्हें मारिए, ये जितने भी नर पिशाच निशाचर बेताल ये, ये सब बताए गए हैं, इनको मारिए, आपको राम जी की शपथ है। राघवनाथ मरजाद नाम की, हे नाथ, हे हनुमान जी, आप अपने नाम की मर्यादा, मर्यादा मतलब मर्यादा रखिए। नाम के पीछे ही नामी दौड़ा चला आए। जो ब्रांड होता है किसी कंपनी का नाम, एक अच्छी कंपनी की चीज क्यों खरीदते हैं लोग? क्योंकि मालूम है कि ये नाम के पीछे अपने हर अच्छे से अच्छा करने का प्रयत्न करेंगे। महंगी होती है लेकिन लोग खरीदते हैं, भाई ब्रांडेड चीज ही हम खरीदेंगे। नाम, मर्यादा नाम की, राघवनाथ कि आप पर लोग विश्वास करते हैं, संकटों में आपको याद करते हैं, क्योंकि आपका बहुत नाम है हनुमान जी, तो आपको अपने नाम के अनुरूप मर्यादा तो रखनी पड़ेगी। कोई बहुत बड़ा एक नेता है, उसको आप कोई काम बोलेंगे तो वो काम इसलिए उसको कराना पड़ेगा क्योंकि उसकी ब्रांड वैल्यू है, उसका नाम है, अपने नाम के लिए वो करना ही पड़ेगा। सत्य हो हूं सच होगा, हरि शपथ पाई के, प्रभु की, हरि की, विष्णु जी की शपथ लेकर के, सौगंध पा करके आपको जो आप करोगे वह सत्य होगा, सत्य होगा। रामदूत, आप रामचंद्र जी के दूत हैं। धरु मारु धाई के, धाई के का मतलब होता है दौड़कर, दौड़कर धरु मारू मारिए, मार डालिए, मार धरु मतलब मार डालिए। तो राम जी के दूत आप जो हमारे बैरी हैं, जो शत्रु हैं, उनको दौड़ करके मार डालिए। आपकी जय हो, जय हो, जय हो हनुमान जी। अगाधा, अनंत, अगाध, जैसे समुद्र में कितना पानी है, अगाध, जिसकी आप मेजरमेंट नहीं कर सकते, जिसको नाप नहीं सकते, अगाध इतना। तो हनुमंत अगाधा, आपका जो बल है वो अगाध है। दुख पावत जन के ही अपराधा, इतना सब होने के बाद भी आपके भक्त दुख पाते हैं, किस अपराध के कारण, क्यों दुख पाते हैं? जब आप में इतनी शक्तियां हैं, आप इतने शक्तिशाली हो, बलशाली हो, आपके अंदर नाम की मर्यादा है, फिर भी मैं क्यों दुख पा रहा हूं, किस अपराध के कारण दुख पा रहा हूं, ये भाव है। पूजा, जप और तप, नेम उचारा, कहीं कहीं पे ये अचारा भी है, किसी किसी किताब में उचारा है ये। पूजा करना, जप करना, जप मतलब एक ही चीज को बार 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 बोलना, तप करना, तपस्या करना, नाम को उच्चारना, बोलना, ना उच्चारने का मतलब होता है बोलना, तो नाम को बोलना। नहीं जानत कछु, मैं ये नहीं जानता कैसे आपका जप किया जाता है, कैसे तप किया जाता है, कैसे पूजा की जाती है, कैसे नाम उचारा जाता है, नाम बोला जाता है, ये नहीं आता। दास तुम्हारा, मैं आपका जो दास हूं, आपका जो सेवक हूं, उसको ये सब नहीं आता, ये सब करना नहीं आता, ठीक से विधि विधान से कैसे करना है ये नहीं आता। आचारा का मतलब यहां पे व्यवहार करना, आचार करना, कई पुस्तकों में ऐसा लिखा हुआ है अचारा, तो आचार विचार करना कैसा है, बट ये उचारा अच्छा लगता है, नेम को उचारा जाता है। ये मैं नहीं जानता, मैं तुम्हारा दास हूं, तुम्हारा सेवक हूं, मैं नहीं जानता ये सब करना। वन उपवन, जंगलों में, बाग बगीचों में, मग गिरी ग्रहण माही, कंदराओं में, पर्वतों में, घर में, माही का मतलब होता है मैं, मैं तुम्हारे बल हूं, मैं तुम्हारे बल के सहारे हूं, डरपत नहीं, मैं डरता नहीं हूं। आपके नाम का बल मेरे पास है, मेरे को मालूम है कि अगर मेरी विपत्ति है तो हनुमान जी जरूर आएंगे, तो मैं डरता नहीं हूं, कहीं भी रहूं डरूंगा नहीं। जनक सुता सीता जी, सीता जी हरिदास कहा वो, सीता जी ने आपको हरि का दास कहा है, प्रभु का दास कहा है। परम पिता परमात्मा ब्रह्मा विष्णु महेश जो भगवान है, हरि विष्णु भगवान, उनको आपने, सीता जी ने आपको उनका दास कहा है। मतलब ईश्वर का दास होना, सेवक होना बहुत बड़ी बात है। जीवन में प्रभु की भक्ति मिलना बहुत बड़ी बात होती है। ऐसे ईश्वर हर किसी को भक्ति नहीं देते हैं। कोई योग्य है, सुपात्र है, अच्छा व्यक्ति है, उसको ही प्रभु अपने, जैसे कोई वीआईपी पर्सन है, उसके यहाँ पे जो सिक्योरिटी गार्ड्स हैं वो हर किसी को सिक्योरिटी गार्ड नहीं बनाते हैं या काम करने वाले वो नहीं, बहुत चूज करके लॉयल है कि नहीं, सत्यनिष्ठ है कि नहीं, काम अच्छे से करता है कि नहीं, टाइम पे करता है कि नहीं, ये सब देखा जाता है। तो ऐसे ही ईश्वर की भक्ति है, ईश्वर का सेवक बनना आसान नहीं होता। तो जनक, जनक जी की जो पुत्री थी, जनक सुता, जनक जी की पुत्री, सुता मतलब पुत्री, कौन? सीता जी। सीता जी ने आपको विष्णु भगवान का, प्रभु का, हरि मतलब प्रभु का दास कहा है। उनकी, ताकि मतलब उनकी शपथ, उनकी शपथ, हरि की शपथ, विलंब न लावो, अब देर मत करिए। विलंब मतलब देर न लावो, देर मत करिए। जय जय जय, जय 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 या जय जय जय, एक ही बार है, तीन बार आए, जय जय जय। धुनी होत आकाशा, आकाश में जय जयकार की धुनी होती है, स्वर होता है, आवाज होती है। सुमिरत मतलब स्मरण करना, स्मरण करना। होए दुसह असहनीय, दुसह का मतलब होता है जिसको सहन नहीं किया जा सकता, असहनीय। दुसह बिरहु अब नहीं सही जाई, आनी काठ रचु चिता बनाई। सुंदरकांड में उल्लेख आता है, अशोक वाटिका में सीता जी त्रिजटा से बोलती हैं, आनी काठ रचु चिता बनाई, लकड़ी ला करके एक चिता बना दो, दुसह बिरह अब नहीं सही जाई। ये जो विरह की अग्नि है वो असहनीय है, अब सहते नहीं बन रहा है। तो दुसह का मतलब होता है असहनीय। दुख नासा, नाश करिए, खत्म करिए। आपके सुमिरन करने से, आपका स्मरण करने से बड़ी से बड़ी असहनीय भी दुख जो होता है, असहनीय दुख भी होता है, उसका नाश हो जाता है। चरण पकड़ी कर जोरी मनावा, मैं आपके पैर पड़ता हूं, पैर पकड़ता हूं। पकड़ी, चरण मतलब पैर, पकड़ी मतलब पकड़ना, कर जोरी, कर जोरी का मतलब होता है हाथ, कर का मतलब होता है हाथ और जोरी का मतलब होता है जोड़कर। दो हाथ अलग-अलग हैं और उनको ये जोड़ दिया आपने, तो प्रणाम करना, ये कर जोरी वाली मुद्रा होती है। कर जोरी, हाथ जोड़ करके मनाता हूं मैं आपको, मना रहा हूं। इस अवसर पर, यही अवसर, इस अवसर पर अब कही, अब के ही गोहरावो। गोहरावो का मतलब होता है गुहार लगाना।
किसके पास जाऊं, किससे अपने दुख को दूर करने की गुहार लगाऊं। इस अवसर पर बड़ा भयंकर समय है, विपत्ति है, कष्ट है। हे हनुमान जी, इस समय अब मैं किससे गुहार लगाऊं आपके अलावा। अब जो भी हो वो आप ही हो और आप ही को ये सारे दुख दूर करने होंगे। उठू उठू चलू तो ही राम दुहाई। उठिए उठिए चलिए, आपको तुमको राम जी की सौगंध है। दुहाई देना बोलते हैं ना उनके नाम पर, तो दुहाई का मतलब होता है सौगंध है, कसम है, आपको राम जी की कसम है। उठिए उठिए चलिए चलिए। पाए परो, पैर पड़ता हूं, पैर पड़ता हूं, वो चरण पकड़ना पैर पड़ना एक ही बात है। कर जोरी, हाथ जोड़ करके मनाता हूं, मनाई, मना रहा हूं। ओम चन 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 चपल चलंता। चपल का मतलब होता है चंचल, चंचल, चलंता चलने वाले। यहां पर वायु वेग से चलने के कारण इनको चपल चलंता बोला जाता है। बहुत तेज चलते हैं हनुमान जी। वायु, वायु के तो पुत्र थे, पवन पुत्र, पवन सुत। ओम हनु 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 हनुमंता। ये आवृत्तियों का यहाँ पर बार बार रिपीटिशन होता है, जिसके कारण से मैंने आपको बताया है ये निश्चित रूप से किसी प्रयोजन के लिए इनका उपयोग होता है। ओम हम हम हाँक देत कपि चंचल। हाँक देत हैं, कपि मतलब बंदर, चंचल मतलब चंचल, बहुत तेजी तेजी से इधर उधर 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 चलने वाले। हाँक देत, हाँकना, जब गाड़ी चलाते हैं तो बैलों को अपन हाँकते हैं, ए, चल चल। तो हनुमान जी से विनती की जा रही है कि जो जितनी भी हमारे कष्ट हैं, हमारे जितनी भी आ, जो हमारा अंधकार है जीवन में, जो हमारा दुख है, घोर दुख है, उनको आप हाँक दीजिए। ओम सन सन सहमी पराने खल दल। सहम पड़ते हैं, सहम जाते हैं। सहमना मतलब डर जाना। हनुमान जी जब हाँकते हैं तब खल दुष्टों के दल, खल का मतलब होता है दुष्ट, दुष्टों के दल, दुष्टों के समूह, ये सब सहम जाते हैं, सहम पड़ जाते हैं, डर जाते हैं। अपने जन को तुरंत उबारो। अपने जन, जन का मतलब है दास, अपने व्यक्ति मतलब मैं स्वयं, जो ये गा रहा है, जो ये बोल रहा है। अपने जन को तुरंत उबारो, जो विपत्ति पड़ गई है उससे आप मुक्त कराइए। उबारने का मतलब होता है मुक्त कराना।
सुमिरत होए आनंद हमारो, ताकि हमारे को आनंद प्राप्त हो। हमको याद रखना, सुमिरन होए हमारी याद करना, हमें भूल ना जाना। सुमिरन होए आनंद हमारो, हमारा जो जीवन है वो आनंदमय हो जाए, ये याद रखना हनुमान जी। और आप इतने शक्तिशाली हैं, इतने बलशाली हैं, इन सब विपत्तियों को हाँक दीजिए जिससे वो सहम जाते हैं। यह बजरंग बाण हनुमान जी का, क्योंकि रामचंद्र जी धनुष बाण धारण करते थे, सरचापधर, तो और जिसको भी मारते थे संधान करके मारते थे, वो फिर बच नहीं पाता था। तो बजरंग बाण नाम इसको इसलिए दिया है क्योंकि ये संहारक है, बाण मारने से कोई बच नहीं सकता, इसलिए इसका नाम बजरंग बाण पड़ा है। यह बजरंग बाण जे ही मारे, आप जिसको भी मारोगे, ताही कहो फिर कवन उबारे, फिर उसको कौन उबार सकता है, फिर उसको, उसे कहो कि कौन उबार सकता है, उसको फिर कोई कैसे बचा सकता है। अगर आपने बजरंग बाण मारा है तो उसको कोई उबार नहीं सकता, उसको कोई बचा नहीं सकता। पाठ करे बजरंग बाण की, जो भी इस बजरंग बाण का पाठ करता है, हनुमत रक्षा करें प्राण की, उनकी हनुमान जी रक्षा करते हैं, उनके प्राण की, उनके जीवन की। जीवन पे अगर कोई घोर संकट आ गया है, विपत्ति आ गई है, तो हनुमान जी उनके प्राणों की रक्षा अवश्य करेंगे। यह बजरंग बाण जो जापे, इस बजरंग बाण का जो जाप करता है, उनको तासो भूत प्रेत सब कापे, उनके ऊपर जो भूत बाधाएं हैं, तांत्रिक क्रियाएं हैं, वो सब खत्म हो जाती हैं। भूत और प्रेत भी उनके नाम से, किसके नाम से? bajrangbali के नाम से कांपते हैं, थर-थर कांपते हैं, डरते हैं। धूप दे अरु जपे हमेशा, जो हनुमान जी के नाम पे धूप जलाते हैं, अगरबत्ती जलाते हैं, धूप देना, धूप जला के अपन ऐसे ऐसे करके उनका जो धुआं है वो उनको अर्पण करते हैं, धूप अर्पित करते हैं, जो धूप देता है। अरु और जपे हमेशा, इस बजरंग बाण को जपते हैं, बार बार जिसका पाठ करते हैं, ताके तन नहीं रहे कलेशा, उनके शरीर में कोई भी क्लेश, कोई भी क्लेश नहीं रहता। दुख में क्लेश में अंतर होता है, कष्ट में अंतर होता है। क्लेश मानसिक परिताप है, मन से होने वाली ऐसी चीज, ऐसा दुख जिसको दूर नहीं किया जाता, उसको क्लेश बोलते हैं। कष्ट भौतिक भी हो सकता है, शारीरिक भी हो सकता है। तो क्लेश उनके मन में, उनके तन में नहीं रहता।
अंतिम दोहा है, उर प्रतीति जिनके हृदय में, उर मतलब हृदय है यहाँ पे, जिनके हृदय में हनुमान जी के प्रति आदर है, विश्वास है, और सिर्फ विश्वास नहीं, दृढ़ विश्वास है, फर्म सॉलिड, मालूम है कि हनुमान जी करेंगे तो करेंगे। शरण हुए, जो हनुमान जी की शरण में चले जाते हैं, पाठ करे और धरी ध्यान, जो हनुमान जी का बजरंग बाण का पाठ करते हैं, हनुमान जी की स्तुति गाते हैं, उनके भजन करते हैं और उनका ध्यान करते हैं, उनका ध्यान धरते हैं, धरना मतलब रखना, बाधा सब हर करें, उनकी सब बाधाएं हनुमान जी हर लेते हैं। हर लेना का मतलब होता है हरण कर लेना, हरण करने का मतलब होता है खत्म कर देना, हरण करना चुरा लेना, यहां पे इसका मतलब होगा खत्म करना, खत्म कर देते हैं। सब काम सफल, उनके जितने भी काम हैं वो सब सफल कर देते हैं। कौन? हनुमान जी। तो हनुमान जी का ये जो बजरंग बाण है ये कष्ट निवारक है, विपत्ति का निवारक है, अचूक है। घोर विपत्ति के समय इसका पाठ अवश्य करिए, हनुमान जी सहायता करें आपकी। जय bajrangbali.